हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे इंग्लैंड वर्सेस इंडिया के बीच में जो 3rd odi match खेला जाएगा। इस मैच के लिए मैंने आपके लिए छह ग्रैंड लीग की टीम्स तैयार की है। हम एक एक करके ये देखने वाले हैं, पर उससे पहले ये जान लेते हैं किस ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा, कितना क्या यहाँ पे स्कोर बनता है। तो मैच वेन्यू की बात करें तो ये मैच मैनचेस्टर में खेला जाएगा। इंडिया में आप इस मैच को साढ़े तीन बजे से देख सकते हो। चलिए अब पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। तो गाइस, इस ग्राउंड पर जो लास्ट तीन ओडीआई मैचेस खेले गए उनका रिजल्ट मैंने यहाँ पे नीचे लिख रखा है, आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हो कि कितना क्या स्कोर बनता है इस ग्राउंड पे। जो लास्ट ओडीआई मैच खेला गया था वो सोलह सितंबर दो हज़ार बीस को खेला गया था, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था। इस मैच को ऑस्ट्रेलिया की टीम ने तीन विकेटों से जीत लिया था। साथ में सेकंड लास्ट मैच तेरह सितंबर को खेला गया था, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था। इस मैच को इंग्लैंड की टीम ने चौबीस रनों से जीत लिया था। साथ में थर्ड लास्ट मैच भी ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में ही हुआ था ग्यारह सितंबर को। इस मैच को ऑस्ट्रेलिया की टीम ने उन्नीस रनों से जीत लिया था। चलिए अब बात करते हैं इस ग्राउंड पर टोटल ओडीआई मैचेस कितने खेले गए, तो चौवन खेले गए, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने छब्बीस मैच जीते हैं और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने अट्ठाईस मैच जीते हैं। चलिए अब बात करते हैं यहाँ के फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर की, तो वो दो सौ उनतीस रन का है। साथ में हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो वो इंग्लैंड ने बनाया था तीन सौ सत्तानवे रन छह विकेट के नुकसान पर। साथ में लोएस्ट स्कोर की बात करें तो वो कनाडा ने बनाया पैंतालीस रन दस विकेट के नुकसान पर, पर ये इतना मैटर नहीं रखता इस मैच में। चलिए अब स्कोरिंग पैटर्न देख लेते हैं यहाँ का। तो गाइस यहाँ पे आप देखोगे दो सौ से कम का स्कोर यहाँ पे दस बार बना है, साथ में दो सौ से दो सौ उनचास के बीच का स्कोर यहाँ पे चौबीस बार बना है, साथ में ढाई सौ से दो सौ निन्यानवे के बीच का स्कोर यहाँ पे तेरह बार बना है और तीन सौ से ज़्यादा का स्कोर यहाँ पे सात बार बना है। चलिए अब हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं। तो दोनों ही टीमों ने अभी तक आपस में एक सौ दो मैचेस खेले गए, जिसमें से इंग्लैंड की टीम ने पैंतालीस मैच जीते और यहाँ पे इंडिया की टीम ने पचपन मैच जीते हैं, दो मैच टाई रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं दोनों ही टीमों के स्क्वाड की। तो ये दोनों ही टीमों का स्क्वाड है, आप यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन से प्लेयर स्क्वाड में शामिल हैं। चलिए अब बात करते हैं इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन की। तो सबसे पहले जैसन रॉय और आपको जॉनी बेयरस्टो ओपन करते हुए नजर आने वाले। साथ में आप यहाँ पे देखोगे मैंने यहाँ पे सभी प्लेयरों के दोनों ही ओडीआई मैचेस का रिजल्ट लिख रखा है, किस प्लेयर ने कैसा क्या परफॉर्मेंस किया था। तो जैसन रॉय की बात करें, फर्स्ट मैच में जीरो पे आउट हुए थे, साथ में सेकंड मैच में गाइस अच्छा खेल रहे थे पर तेईस रन बना के आउट हो गए थे। फिर यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो की बात कर लें तो गाइस फर्स्ट मैच में सात रन बनाए थे केवल, साथ में सेकंड ओडीआई मैच में अच्छा खेल रहे थे, अड़तीस रन बना चुके थे पर गाइस आउट हो गए। फिर फिर गाइस रूट की बात करें, बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, फर्स्ट मैच में जीरो पे आउट हुए, साथ में सेकंड मैच में मात्र ग्यारह रन नहीं बना पाए थे, पर काफी बड़े प्लेयर हैं, किसी मैच में सेंचुरी आ सकती है।
फिर गाइस यहाँ पे बेन स्टोक्स की बात कर लें तो गाइस फर्स्ट मैच में ये भी जीरो पे आउट हुए थे, साथ में मात्र एक ओवर की गेंदबाजी करी थी। साथ में सेकंड ओडीआई मैच में अच्छी बैटिंग कर रहे थे, 21 रन बना चुके थे, पर गाइस रिवर्स स्वीप के चक्कर में आउट हो गए, साथ में बॉलिंग नहीं करी थी। ये चीज़ आप ध्यान रखिए गाइस फर्स्ट मैच में भी ज़्यादा बॉलिंग करने को नहीं मिली थी और गाइस सेकंड मैच में इन्होंने बॉलिंग करी नहीं, आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए अब बात करते हैं जॉस बटलर की, जो कि टीम के कप्तान है। जॉस बटलर ने गाइस फर्स्ट मैच में 30 रन का स्कोर किया था और सेकंड में मात्र 4 रन बना के आउट हो गए थे। फिर गाइस यहाँ पे लैम लिविंगस्टन है, इनकी बात कर लें फर्स्ट मैच में जीरो पे गए थे, साथ में सेकंड मैच में 33 रन किए थे, साथ में दो ओवर की गेंदबाजी करी थी जिसमें एक मैडन ओवर किया था, मात्र चार रन देके एक विकेट इन्होंने निकाला था। ये आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाले हैं ग्रैंड लीग के लिए। चलिए बात करते हैं मोइन अली की। तो गाइस मोइन अली ने फर्स्ट मैच में चौदह रन किए थे, साथ में गाइस सेकंड मैच में अच्छी बैटिंग करी थी, सैंतालीस रन इन्होंने बनाए थे, साथ में चार ओवर की गेंदबाजी करी थी जिसमें तीस रन देके एक विकेट इन्होंने निकाला था। चलिए अब बात करते हैं डेविड विली की। तो गाइस डेविड विली की बात करें फर्स्ट मैच में 21 का स्कोर किया था, साथ में सेकंड मैच में अच्छी बैटिंग करी, 41 रन बनाए थे और गाइस 9 ओवर की गेंदबाजी करी जिसमें दो मैडन ओवर किए थे और गाइस 27 रन देके एक विकेट भी निकाला था। फिर गाइस यहाँ पे कैरिक ओवरटन है, इनकी बात करें सेकंड मैच में इन्होंने सात ओवर की गेंदबाजी करी जिसमें इन्होंने 22 रन दिए थे पर विकेट इनके हाथ एक भी नहीं लगा था। फिर गाइस यहाँ पे कार्स हैं, इनकी बात कर लेते हैं। तो गाइस आप यहाँ पे देखोगे तो सेकंड मैच में इन्होंने सात ओवर की गेंदबाजी करी जिसमें बत्तीस रन देके एक विकेट इन्होंने निकाला था। फिर टोपले आ जाते हैं, इन्होंने बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग करी, आप यहाँ पे देखोगे दस ओवर की बॉलिंग करी लगभग पूरी, जिसमें दो मैडन ओवर डाले थे, मात्र चौबीस रन देके छः सफलता इन्होंने ली। जी हाँ दोस्तों, छः विकेट इन्होंने निकाली थी। जैसे फर्स्ट मैच में बुमराह ने किया था सेम इन्होंने भी किया। चलिए अब बात करते हैं इंडियन टीम की। तो गाइस रोहित शर्मा आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। गाइस फर्स्ट मैच में अच्छी बैटिंग करी, छिहत्तर बनाए थे पर सेकंड मैच जीरो पे आउट हुए। धवन की बात करें फर्स्ट मैच में इकतीस नाबाद रहे थे पर गाइस सेकंड मैच में मात्र नौ रन बना के आउट हो गए। फिर गाइस विराट कोहली आ जाते हैं, फर्स्ट मैच नहीं खेले थे, सेकंड खेले, अच्छा खेले थे, अच्छे शॉट लगा रहे थे पर गाइस सोलह रन बना के आउट हो गए। पंत की बात कर लेते तो गाइस जीरो पे आउट हो गए ये। फिर सूर्य कुमार यादव की बात करते हैं, अच्छा ये भी खेल लेते पर सत्ताईस रन बना के ये भी जल्दी आउट हो गए। फिर हार्दिक पांड्या आ जाते हैं, गाइस इनकी बात कर लें तो उनतीस रन बनाए थे सेकंड ओडीआई मैच में, साथ में छह ओवर की गेंदबाजी करी थी जिसमें उन्होंने मात्र अट्ठाईस रन देके दो सफलताएं निकाली थी। जी हाँ दोस्तों, दो विकेटें निकाली थे। फिर गाइस रविंद्र जडेजा आ जाते हैं, इनकी बात करें उनतीस रन किए थे, साथ में पाँच ओवर की गेंदबाजी करी थी और विकेट इनको एक भी नहीं मिला था। फिर गाइस मोहम्मद शमी आते हैं, गाइस इनकी बात करें तेईस रन किए थे बैटिंग में, साथ में दस ओवर की पूरी गेंदबाजी करी जिसमें अड़तालीस रन देके एक विकेट इन्होंने निकाला था।
साथ ही में गाइस जडेजा ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी पिक रहने वाले हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं जसप्रीत बुमराह की। फर्स्ट मैच में जबरदस्त बॉलिंग करी थी, छह विकेटें निकाले थे। साथ में सेकंड मैच में भी इन्होंने दो विकेटें निकाले थे और एक मैडन ओवर भी किया था। फिर गाइस युजवेंद्र चहल आ जाते हैं, इनकी बात करें तो गाइस सेकंड मैच में जबरदस्त बॉलिंग करी, चार विकेटें इन्होंने निकाले थे। फिर गाइस प्रसिद्धा कृष्णा आ जाते हैं, इन्होंने भी लास्ट मैच में एक विकेट निकाला है। चलिए अब बात करते हैं dream 11 team की, पर उससे पहले गाइस अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम अपनी फर्स्ट ग्रैंड लीग की टीम देखते हैं। तो ये हमारी फर्स्ट ग्रैंड लीग की टीम है जिसमें आप देखोगे हार्दिक पांड्या को मैंने कप्तान बनाया, वाइस कप्तान मैंने यहाँ पे जसप्रीत बुमराह वाले हैं। साथ में आप यहाँ पे बाकी चेंजेस वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम में है। चलिए अब बात करते हैं सेकंड टीम की। तो गाइस ये हमारी सेकंड टीम है जिसमें आप देखोगे रोहित शर्मा को मैंने कप्तान बनाया और वाइस कप्तान मैंने यहाँ पे धवन को बनाया। साथ में आप यहाँ पे बाकी चेंजेस वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन से प्लेयरों को मैंने चेंज किया है। चलिए अब हम अपनी तीसरी टीम देखते हैं। तो गाइस ये हमारी तीसरी टीम है जिसमें आप देखोगे कप्तान हमारे रूट रहेंगे और वाइस कप्तान मैंने बटलर को बनाया। साथ में बाकी चेंजेस वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए अब हम अपनी चौथी टीम देखते हैं। तो गाइस ये हमारी चौथी टीम है जिसमें आप देखोगे बुमराह कप्तान रहेंगे, वाइस कप्तान टोपली रहने वाले हैं। साथ में बाकी चेंजेस आप यहाँ पे देख लीजिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं अपनी पांचवी टीम की। तो गाइस ये हमारी पांचवी टीम है जिसमें आप देखोगे तो यहाँ पे कप्तान हमारे शमी रहेंगे, वाइस कप्तान मैंने विराट कोहली को बनाया। बाकी चेंजेस आप यहाँ पे देख लीजिएगा। चलिए अब बात करते हैं हम अपनी छठी टीम की। तो गाइस ये हमारी छठी टीम है जिसमें आप देखोगे कप्तान चहल को बनाए, वाइस कप्तान मैंने डेविड विली को बनाए। साथ में आपको यहाँ पे कार्ड्स देखने को मिलने वाले, टोपली रहने वाले, बाकी चेंजेस आप यहाँ पे देख लीजिएगा। साथ में गाइस फाइनल अपडेट आपको हमारे Telegram channel पे मिलेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां से जरूर ज्वाइन हो जाएगा। सो आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.